सबसे पहले मैं डॉक्टर लक्ष्मण यादव जो दिल्ली विश्वविद्यालय के प्रोफेसर हैं उनसे समझना चाहूंगी। ये बताइए सर कि जातीय जनगणना अगर सरकार कराती है तो क्या ये लोगों के लिए लाभकारी होगी? जो सरकारी योजनाएं सरकार लाती है वो लागू करने में सहूलियत होगी? फिर सरकार क्यों इससे बचती है? बीजेपी इससे इनकार करती है लेकिन बाकी दल मांग करते हैं।
जी, आपके सवाल में दो पक्ष हैं। एक तो ये कि इसका लाभ क्या होगा और सरकारें क्यों बचना चाहती हैं। तो सबसे पहले वाले सवाल का जवाब ये है कि अगर इस देश में जाति एक सच्चाई है और जाति के नाम पर भेदभाव और गैर बराबरी के आंकड़े बहुत पहले से लेकर के आज तक अनवरत चले आ रहे हैं, तो इसका मतलब कि अगर जिस बीमारी का लक्षण जो है उसका इलाज उसी के आधार पर होगा। अगर जाति के नाम पर किसी के साथ गैर बराबरी, भेदभाव या अन्याय हुआ है तो उसके न्याय के लिए जो टूल बनाया जाएगा वो जाति होगी। इसलिए अगर आप किसी को जाति के आधार पर न्याय देना चाहते हैं या एक मुकम्मल राष्ट्र बनाना चाहते हैं तो उसके लिए जरूरी ये है कि आप किसको न्याय देना चाहते हैं, उसके साथ अन्याय किस किस रूप में हो रहा है, यह आंकड़े आपके पास होने चाहिए। आप जाति के नाम पर फेलोशिप देते हैं, आप जाति के नाम पर रिजर्वेशन देते हैं। इस देश की हर तहसीलों में जाति प्रमाण पत्र बनता है और जाति से फर्क पड़ता है। तो अब वो अन्याय अगर है तो न्याय मांगने वाले लोग आपसे एक सवाल पूछते हैं कि बहस जो चलाई जाती है कि जाति खत्म करना है, जातिवाद बढ़ रहा है, तो जाति जनगणना करेंगे तो जातिवाद बढ़ जाएगा, जातिगत वैमनस्य बढ़ जाएगा, ये सारा कुछ पहले से चला आ रहा है। इस देश में 31 के बाद जाति जनगणना नहीं हुई, लेकिन धर्म गिना जा रहा है, शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब की जातियां गिनी जा रही हैं। क्या ये दोनों के भीतर वो आंकड़े दिखे? ये नहीं हुआ है। एक फेक नरेशन चलाया गया है कि जाति गिनने से जातिवाद बढ़ जाएगा। इसका फायदा ये होता है कि जातियों के आंकड़े पता चल जाते, तो जो झूठ बोला जाता है कि ओबीसी में कुछ जातियों ने हक ले लिया है सबका, एससी में कुछ ने ले लिया है, तो आप आंकड़े बताते और फिर एक डेटा एनालिसिस करके आप बेहतर पॉलिसी बनाते। दूसरा पहलू आपके सवाल का ये है कि इसे राजनीतिक दल क्यों नहीं कराना चाहते। असल में हमारे देश में एक बहुत बड़ी समस्या ये है कि हम जिस चीज को प्रैक्टिस कर रहे होते हैं उस चीज को सामने से बोलने में कतराते हैं। मसलन इस समय उत्तर प्रदेश में चुनाव हो रहा है, आप टिकट देंगे जातिवार आंकड़े देख करके कि किस विधानसभा में किस जाति के लोग ज्यादा हैं, कम हैं, कहां कौन चीज ज्यादा कम होगी, लेकिन आप इसका कोई उन्मूलन का काम नहीं चलाना चाहते क्योंकि यह जातिगत वैमनस्य का लाभ आप लेना चाहते हैं।
बिल्कुल
इसलिए सरकारें यह काम नहीं करना चाहती।
बिल्कुल डॉक्टर यादव, जब टिकट बांटे जाते हैं तो ध्यान रखा जाता है कहां पर किस जाति के लोग हैं, वहां पर उस जाति का उम्मीदवार उतारा जाता है।
2018 में
लेकिन जब जाति जनगणना की बात आती है तो सरकारें इससे क्यों डरती हैं, क्यों कदम पीछे उठाती हैं?
पूरे पांच साल में गोरखपुर में मेट्रो का मेट्रो का डीपीआर नहीं बना पाए।
डॉक्टर यादव, क्या ये जातिगत जनगणना अभी भी होती है लेकिन सरकारें आंकड़े जारी नहीं करती हैं, इतना ही फर्क है सिर्फ?
मैं तो सिर्फ़ इतनी बात कह रहा हूँ आपको।
नहीं, जातिगत जनगणना होती है, ये सच्चाई है। शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब की जातियां गिनी जाती हैं और उसके साथ साथ तमाम और आंकड़े जुटाए जाते हैं।
हाँ,
मैं एक दो चीजें इसमें उठी हैं, मैं इसका
नहीं, मैं ये पूछ रही हूँ क्या ओबीसी और सवर्ण जो हैं क्या उनकी जनगणना भी होती है? सरकारें उनके आंकड़े जारी नहीं करती हैं, बस इतना ही फर्क होता है।
नहीं, उनकी
उनकी नहीं होती है।
उनकी उनकी जनगणना नहीं होती है। 2010 में जब संसद में यूनानिमस डिसीजन हुआ, पूरा संसद सहमत थी कि हम जात जनगणना कराएंगे, उसके बाद भी वो जनगणना एक्ट 1948 के आधार पर नहीं कराया गया। वो सामाजिक और जातिगत सर्वे करा के उसका आंकड़ा 2016 तक आया और उसे भी जारी नहीं किया गया।
हम्म
तो इस देश में इस समय जातियां दो ही लोगों की नहीं गिनी जाती हैं, एक वो जिनकी आबादी नहीं पता होने के बाद भी 10% ईडब्ल्यूएस आरक्षण लागू कर दिया गया, तब भी 50% की सीमा कहीं क्रॉस नहीं हुई, कोई विवाद नहीं हुआ। अभी भी सुप्रीम कोर्ट में सारी पीआईएल पेंडिंग है, उसका फाइनल डिसीजन नहीं है, वो स्टेचुरी नहीं है, ओबीसी का रिजर्वेशन स्टेचुरी है। दूसरी बात कि अगर ये जनगणना नहीं हो रही है तो ये केवल पिछड़ी जाति की जनगणना नहीं होगी। जाति जनगणना का अर्थ है सबकी गिनती, और सबकी गिनती में ये तय हो जाएगा कि कोई ज्यादा हक किसी का तो नहीं ले रहा। आप कह रहे हो सर्वे करा करके ओबीसी में से कुछ जातियां निकालेंगे, एससी में से निकालेंगे, उसी का तो एक बहुत वैधानिक और व्यवस्थित तरीका है जाति जनगणना।
जी
सारे आंकड़े सबके सामने आ जाएंगे, कौन ज्यादा हकमारी कर रहा है, कौन कम हकमारी कर रहा है, ये सबके आंकड़े क्लियर हो जाएंगे। ये फायदा है इसका। दूसरी बात कि नुकसान जैसा कुछ नहीं, एक तो हो गया सियासी पक्ष, वो पार्टी के प्रवक्ता लोग रख रहे हैं। मेरा कहना यह है कि नेताओं के परे जाकर के इस बात का सवाल उठाया जाना चाहिए कि जातियां गिनने से जातिवाद नहीं बढ़ेगा, जैसे धर्म गिनने से सांप्रदायिकता का कोई रिश्ता नहीं है। ये एक अलग सवाल है, इसको बिल्कुल अलग तरीके से रखना चाहिए।
जवाब नहीं था।
विश्वविद्यालयों में कितने प्रोफेसर किस जाति के हैं, सुप्रीम कोर्ट में कितने जज किस जाति के बैठे हैं, व्यापारी कितने हैं, ब्यूरोक्रेसी में कितने लोग हैं। इंक्लूसिव नेशन बिल्डिंग का प्रोसेस है Caste Census. ये किसी पार्टी के एजेंडे से बड़ी चीज है। इंक्लूसिव राष्ट्र अगर बनाना है तो सबको सबके हिस्से का न्याय और हक मिले, ये इसका सवाल है।
जी, चलिए डॉक्टर यादव, शुभेंदु जी से इसका जवाब लेते हैं।
अब आ जाइए हम अपने डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की बात करते हैं। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने खुद संविधान बनाते वक्त उसमें आरक्षण की स्थायी व्यवस्था नहीं की थी।
हम्म
उन्होंने कहा था दस साल में यह समीक्षा हो कि जिन्हें आरक्षण दिया गया क्या उनकी स्थिति में कोई सुधार हुआ या नहीं।
दस साल के लिए।
उन्होंने यह भी कहा था कि यदि आरक्षण से किसी वर्ग का विकास हो जाता है तो उसके आगे की पीढ़ी को आरक्षण का लाभ नहीं दिया जाना चाहिए।
डॉक्टर यादव, आप कुछ कहना चाह रहे थे? जी
जी जी, बहुत ज़रूरी बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट में वकालत करने वाले लोग इतना बड़ा ब्लंडर करते हैं कि पॉलिटिकल रिजर्वेशन 10 साल के लिए मिला था, सारा रिजर्वेशन नहीं, नंबर एक। दूसरी बात कि जो रिजर्वेशन है वो जाति जनगणना के सवाल का पर्याय नहीं है। जाति जनगणना तो आप सारे लोगों के लिए जरूरी है कि जितने लोग कह रहे हैं जातिवाद खत्म हो, कोल कुछ लोग ओवर रिप्रेजेंटेड हैं, कुछ जातियां ज्यादा आर्थिक रूप से ताकतवर हो गई हैं। नंबर एक बात, जाति जनगणना में सारे डेटा मिलेंगे हर जाति के, तो सबके लिए न्याय होगा। और दूसरी बात कि आरक्षण आर्थिक सवाल नहीं है। इस देश के पत्रकारों और वकीलों की यही अगर स्थिति है जाति और आरक्षण की समझ को लेकर के, तो मुझे तो बड़ी चिंता है कि नेता तो ऐसे ही इस्तेमाल कर ले रहे हैं। इस पे फिर कभी बहस कराइएगा, मैं तैयार हूं, खुल के बहस हो। जाति अलग चीज है, जाति जनगणना अलग है और आरक्षण अलग चीज है। इस पे फिर कभी विस्तार में बात करना चाहूंगा।
क्या बात है। जाति से ऊपर भारत के लिए सोचिए कभी।
आरक्षण का सवाल जाति जनगणना का बहुत छोटा सा सवाल है, सवाल है।
जी डॉक्टर यादव अपनी बात कहिए, लेकिन दूसरे के सम्मान का भी याद करिए।
मैं पर्याप्त सम्मान
बिल्कुल नहीं, ये तरीका नहीं है। आप बोलिए रासबिहारी जी,
पर्याप्त सम्मान करते हुए कह रहा हूं,
वो, वो समझ में आ जाता है तभी रासबिहारी जी बोल रहे हैं। रासबिहारी जी आप अपनी बात पूरी करिए।
देखिए, मैं एक बात कहता हूं, मैंने हमेशा
बिल्कुल वकील को गलत गलत फैक्ट नहीं बोलना चाहिए, सिंपल।
देखिए।